Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, agriculture current affairs again part 32 discuss करेंगे। MCQs 10 MCQs इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे इस पर्टिकुलर पार्ट के अंदर। एंड बार बार रिपीट कर रहा हूँ कि जो बच्चा इस बार ibps afo का मेंस देने जा रहा है उसके लिए ये वीडियोस बहुत बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। अगर आप बाकी के एग्रीकल्चर के एग्जाम्स दे रहे हो तो उसमें भी इम्पोर्टेंट है, लेकिन एएफओ के बच्चों के लिए तो स्पेसिफिकली सोना है ये वीडियोस, ठीक है। और बहुत क्विक वीडियोस हम लोग बनाते हैं, ठीक है, छोटे वीडियोस होते हैं तो डेफिनेटली आपका जो सेल्फ स्टडी टाइम है उसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ ज़्यादा नहीं होता। सो MCQs डिस्कस करेंगे agriculture current affairs part 32। Quickly let us start. 10 question discuss करने हैं। एंड स्टार्ट करने से पहले 2000 प्लस नॉन वीडियो एमसीक्यू कोर्स है एग्रीकल्चर का। अगेन ibps afo के बच्चे अगर सुन रहे हो तो इसको परचेज कर लो, 300 रुपये का पड़ेगा Discount Code लगाने के बाद। टेस्ट की फॉर्म में क्विजेज हैं तो पहले टेस्ट करो और उसके बाद डिटेल सोल्यूशंस देखो, तो काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। फटाफट से अब क्वेश्चन के ऊपर आ जाते हैं। As per the NABCONS study of 2022, what is the percentage of post harvest wastage of cereal crops in India? अब एक कमेंट सेक्शन में आपने मेरे को बताना है कि नैबकॉन्स की फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। तो नैबकॉन्स की ये स्टडी आई थी 2022 में और इन्होंने वेरियस जो आइटम्स हैं एग्रीकल्चर की उसमें बताया था कि हाँ भाई पोस्ट हार्वेस्ट में ये सब वेस्टेज होता है। तो सीरियल क्रॉप्स का क्या परसेंटेज इन्होंने बताया था। पीआईबी में से डायरेक्टली इसको न्यूज़ को पिकअप किया गया है। Option A 3.89% to 5.9%, B 5.65% to 6.74%, C 2.87 to 7.51, D 1.29 to 7.33 and E will be none of the above. तुक्का कहाँ लगाओगे इसमें? इसमें गेस नहीं कर सकते, या तो आता है या नहीं आता। तुक्का लगाओगे गलत हो जाएगा आंसर, कोई फायदा नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, पहले खुद से आंसर करो, ठीक है। पता है क्या करो, जैसे मैं शुरू में बता देता हूँ जनरली कि कितने क्वेश्चंस इस वीडियो में होंगे। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा 10, तो ऐसे अपनी शीट के ऊपर ना ऐसे 10 लिख लो एक ब्लैंक शीट के ऊपर, और जैसे ही क्वेश्चन आता है ना, क्वेश्चन को सुन लिया, अभी आंसर नहीं आया, वीडियो को पॉज कर लो चाहे और आंसर अपना मार्क करो। ए बी सी डी ई में से कोई है तो वो करो, अगर स्किप करना है तो ऐसे डैश लगा लो। एंड फिर लेक्चर के एंड में ये देखो कि इनमें से कितने क्वेश्चन तुम्हारे सही हुए, कितने गलत हुए और कितने तुमने छोड़े। उससे अल्टीमेटली आइडिया लगता है कि हाँ भाई हमारा लेवल ऑफ प्रिपरेशन कहाँ पर है। बच्चे बहुत से ये सवाल पूछते हैं कि सर कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, ठीक है, ऐसा लग रहा है कुछ नहीं आता। वो इसीलिए लगता है क्योंकि आप अपने आप को टेस्ट नहीं करते, अपने आप को टेस्ट करना बहुत जरूरी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर आपका सही जवाब है ऑप्शन ए 3.89 टू 5.9%। अभी मैं पूरे का पूरा चार्ट दिखाऊंगा जिसके अंदर हमने ये डिस्कस किया, उससे पहले एक और क्वेश्चन देख लो, ठीक है। इसी सेम स्टडी के अंदर Post harvest wastage of eggs की भी बात हुई थी, तो post harvest wastage of eggs कितना होता है इंडिया के अंदर? Option A 8.76, B 2.34%, C 5.63%, D 6.03%, E none of the above. Again similar question है, बस सीरियल्स की जगह एग्स हो गया। तो यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? यहाँ पर आपका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी 6.03%। 6.03% will be the right answer. अब हम आ जाते हैं उस चार्ट के ऊपर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चार्ट है। यहाँ पर दो स्टडीज हैं, एक तो 2015 की स्टडी है और एक आपकी नैबकॉन्स की 2022 की स्टडी है। ये लेटेस्ट वाली है। जो 2015 वाली है वो आईसीएआर ने की थी। इंपॉर्टेंट दोनों है। और मैं बता दूं जो nabard Grade A के बच्चे हैं उनके लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक तो इस टाइप के क्वेश्चन पेपर में आपसे डायरेक्टली ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है, प्लस ये सब्जेक्टिव के अंदर डाटा काफी हेल्पफुल रह सकता है नाबार्ड के बच्चों को, क्योंकि आपका Answer Writing भी है, है ना। तो अब देखोगे सीरियल्स का जो वेस्टेज है आईसीएआर के हिसाब से था 4.65 से 5.99, और जो नैपकॉन्स की स्टडी है उसमें 3.89 से 5.92 है, तो कोई बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट यहाँ पर नहीं है। पल्सेज में आईसीएआर की 2015 की स्टडी थी 6.39 से 8.41 और नैपकॉन्स की स्टडी में 5.65 से 6.74, तो पल्सेज में थोड़ा सा इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है। ऑयल सीड्स में 3.08 से 9.996 की वेस्टेज थी और नैपकॉन्स की स्टडी में 2.87 से 7.51, अगेन इसमें थोड़ी सी इंप्रूवमेंट देखने को मिलती है। फ्रूट्स के अंदर 6.70 से 15.88% की वेस्टेज थी, नैपकॉन्स की स्टडी कहती है 6.02 से 15.05, बहुत माइन्यूट सी इंप्रूवमेंट है। वेजिटेबल्स के अंदर भी आपको कुछ खास इंप्रूवमेंट नहीं दिखेगी, नैपकॉन्स की स्टडी कहती है 4.87% से 11.61%। प्लांटेशन क्रॉप्स एंड स्पाइसेस अगर देखोगे, आईसीआर की 2015 की स्टडी थी 1.18 से 7.89 और दिस इज नाउ 1.23 से 7.33 नैपकॉन्स की स्टडी के हिसाब से, तो इसमें भी कुछ खास इंप्रूवमेंट नहीं है। सिमिलरली मिल्क में देखोगे 0.92% का था, अब 0.87% है। फिशरीज में 5.23 था, अब 4.86 है। मेराइन फिशरीज में 10.52 था, अब 8.76 है। मीट में 2.71 से कम होकर के 2.34 हो गया है। पोल्ट्री में 6.74 से कम होकर के 5.63 हो गया है और एग्स में 7.19 से कम होकर के 6.03 हो गया है। मेनली जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन अगर वो पूछेगा तो ज्यादा चांसेस ये हैं कि वो नैबकॉन्स वाली जो स्टडी है उसमें से क्वेश्चन पूछेगा, जैसे मैंने आपको अभी दो क्वेश्चंस दिखाए, ठीक है। तो ये डाटा इंपॉर्टेंट है, धीरे-धीरे आप इसको थोड़ा सा याद करने की कोशिश कीजिएगा।
थर्ड क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ जी। थर्ड क्वेश्चन क्या कहता है कि as per the government data what is the level of processing in food grains in the year 2018-19, 2018-19 में कितना परसेंट फूड ग्रेन ऐसा था जिसकी प्रोसेसिंग हो रही थी सरकार के डेटा के हिसाब से। अगेन पीआईबी में से डायरेक्टली क्वेश्चन को पिकअप किया, डेटा स्पेसिफिक क्वेश्चन है और डेटा स्पेसिफिक क्वेश्चन के अंदर गेस कर पाना सबसे मुश्किल काम होता है, सबसे मुश्किल काम, चलते नहीं है गेस बिल्कुल ही। आप बहुत ज्यादा लक्की हो तो बात अलग है, नहीं तो नहीं बनेगी बात। तो यहाँ पर आपका आंसर जो है क्या होगा, answer will be option C 68.2%। ठीक है, तो 2018-19 में 68.2% जो फूड ग्रेन प्रोडक्शन था उसकी हम प्रोसेसिंग कर रहे थे। ये डाटा सरकार ने दिया था कि 2010-11 में हमारा 49.3% का था, 15-16 में 63.2 का था और अभी जो लेटेस्ट हमारे पास डाटा अवेलेबल है 2018-19 का, उसमें 68.2 था। तो प्रोसेसिंग के अंदर कंटिन्यूअसली इंप्रूवमेंट देखने को मिली है, नाबार्ड के बच्चों के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फोर्थ क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ। एक annual survey of industries conduct होता है रेगुलरली, अभी लेटेस्ट वाला 2019-20 वाला है, ठीक है। तो इस सर्वे के हिसाब से कौन सी भारत की ऐसी स्टेट या यूटी है, यूनियन टेरिटरी है, जिसमें सबसे ज्यादा फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स एस्टैब्लिश्ड हैं, ठीक है, maximum number of food processing units. Factual question है। अगेन पी, ये जितने आज के 10 के 10 क्वेश्चंस जो है ये पीआईबी से सोर्स्ड है बेटा। तो Andhra Pradesh, Karnataka, Telangana, Maharashtra, none of the above, किस स्टेट या यूटी के अंदर सबसे ज्यादा फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स हैं? तो यहाँ पर आपका जो सही जवाब होगा that will be option A, Andhra Pradesh. Andhra Pradesh में आपकी सबसे ज्यादा फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स अवेलेबल हैं। नंबर याद रखने की जरूरत नहीं है, बाकी स्टेट्स का डेटा याद रखने की जरूरत नहीं है, छोड़ सकते हो। फिफ्थ क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ जी। Again annual survey of industries 2019-20 में से क्वेश्चन है। इस सर्वे के हिसाब से फूड प्रोसेसिंग जो सेक्टर है ये इंडिया में कितना परसेंट लोगों को एम्प्लॉय करता है मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में अगर 100 लोग टोटल एम्प्लॉय हो रहे हैं हर तरह की मैन्युफैक्चरिंग, ठीक है, इंडिया में अगर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर 100 लोगों को एम्प्लॉय कर रहा है तो इस 100 में से फूड प्रोसेसिंग सेक्टर में कितने जा रहे हैं? ऑप्शंस हैं 8.22, 12.22, 18.22, 21.22 और नन ऑफ द अबव। कितने परसेंट मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के लोग फूड प्रोसेसिंग सेक्टर में है? Okay, again very important question. और आंसर यहां पर क्या होगा? आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी 12.22%, 12.22% जो लोग हैं वो फूड प्रोसेसिंग सेक्टर के अंदर हैं। जैसे कि मैंने कहा कि अगर 100 लोग मैन्युफैक्चरिंग के अंदर हैं, 100 लोग मैन्युफैक्चरिंग का काम कर रहे हैं, तो उसमें से 12.22 लोग ऐसे हैं जो क्या कर रहे हैं, जो फूड प्रोसेसिंग सेक्टर के अंदर हैं।
नेक्स्ट आ जाओ जी क्वेश्चन नंबर छह के ऊपर। क्वेश्चन नंबर छह कहता है कि एक स्कीम है जिसका नाम है production linked incentive scheme for food processing industry. ये स्कीम छह साल के पीरियड के लिए अप्रूव हुई है 2021-22 से 2026-27। इस पीरियड के लिए, इस स्कीम के लिए टोटल सरकार ने कितना पैसे का आउटले दिया कि भाई इतना पैसा खर्च करेंगे छह सालों में इस स्कीम के अंदर। ये रहे आपके ऑप्शंस 5900 करोड़, 10,900 करोड़, 15,900 करोड़, 20,900 करोड़। तो कितने पैसे खर्च किए जाएंगे आपके production linked incentive scheme for food processing industry के अंदर? यहां पर आपका जो सही आंसर होगा that will be option B 10,900 crore rupees. 10,900 crore रुपए इस पर्टिकुलर स्कीम के अंदर खर्च किए जाएंगे छह सालों में, 21-22 से 26-27 तक। थोड़ा सा प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम के बारे में जान लो। सेंट्रल सेक्टर स्कीम है मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग की, ठीक है। दस दस हजार नौ सौ करोड़ का आउटले है छह साल के पीरियड के लिए। ये स्कीम का मेन टारगेट क्या है कि कैसे इंडिया के फूड मैन्युफैक्चरिंग जो इंडस्ट्री है उसको ग्लोबल स्केल पर लेकर के जाया जाए, और इसीलिए जो ये इंडियन फूड प्रोडक्ट ब्रांड्स हैं उनको इंटरनेशनल मार्केट के अंदर सपोर्ट करेगी फंडिंग वगैरह के थ्रू। तो वो बेसिकली स्कीम के अंदर मेन टारगेट है। सेवेंथ क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ जी। सिंपल सा फैक्चुअल क्वेश्चन है। नेशनल फार्मर्स डे किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है? ये रहे आपके ऑप्शंस 21 दिसंबर, 23 दिसंबर, 25 दिसंबर, 28 दिसंबर या फिर none of the above. National farmers day किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है? 21, 23, 25, 28 और नन ऑफ द अबव। तो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? यहाँ पर आपका सही आंसर है ऑप्शन बी 23 दिसंबर। 23 दिसंबर को आपका नेशनल फार्मर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है। ये बेसिकली चौधरी चरण सिंह की बर्थ एनिवर्सरी के ओकेजन पे सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। ये याद रखना है, वो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है कि नेशनल फार्मर्स डे जो सेलिब्रेट किया जाता है 23 दिसंबर को, वो किस पर्सनैलिटी की बर्थ एनिवर्सरी होती है। इस टाइप का क्वेश्चन उसने ibps afo के Previous Year Questions में पूछा भी है, ठीक है, तो वो आप देख सकते हो। एट्थ क्वेश्चन आ जाएगा जी, who among the following is known as champion of Indian peasants. किस व्यक्ति को चैंपियन ऑफ इंडियन पेजेंट्स के नाम से भी जाना जाता है? Option A M S Swaminathan, B Pattabhi Sitaramayya, C Chaudhary Charan Singh, D Atal Bihari Vajpayee. किसको चैंपियन ऑफ इंडिया पेजेंट्स के नाम से जाना जाता है? बड़ा कंफ्यूजिंग सा क्वेश्चन है एंड डेफिनेटली अगर पढ़ा हुआ है तभी आंसर कर सकते हैं, अदरवाइज कोई स्कोप नहीं है आंसर करने का। तो यहां पर क्या आंसर हो जाएगा सही? The right answer guys will be Chaudhary Charan Singh. Chaudhary Charan Singh जो है वो यहां पर आपका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन जी, black soils are rich in, black soils किसके अंदर रिच है? ये दिसंबर के अंदर न्यूज में था, क्योंकि जब वर्ल्ड सॉइल्स डे आया था ना, तब एफएओ ने ब्लैक सॉइल्स के ऊपर काफी ज्यादा कंसर्न दिया था कि काफी इंपॉर्टेंट सॉइल्स हैं और काफी स्पीड से ये डिग्रेड हो रहे हैं, तो इनको प्रोटेक्ट करना इंपॉर्टेंट है अगर दुनिया में फूड सप्लाई को मेंटेन करना है। तो वहीं से ये स्टैटिक क्वेश्चन हमने बनाया है, ब्लैक सॉइल्स किसके अंदर रिच होते हैं? Option A iron, B lime, C calcium, D potassium, all of the above. तो स्टैटिक क्वेश्चन है, आना चाहिए एक एग्रीकल्चर के स्टूडेंट को। And the right answer guys will be all of the above, all of the above is the right answer. तो ब्लैक सॉइल्स काफी फर्टाइल होते हैं और हाई एग्रीकल्चर यील्ड के लिए जाने जाते हैं, क्योंकि मॉइस्चर स्टोरेज कैपेसिटी अच्छी होती है। Iron, lime, calcium, potassium, aluminium, magnesium में रिच होते हैं और नाइट्रोजन और फास्फोरस में इनमें कमी रहती है। ग्लोबली 5.6% जो सॉइल होता है वो आपका ब्लैक सॉइल है, और जो सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन होता है, यानी कि सॉइल के अंदर जो कार्बन स्टोर होता है, तो पूरी दुनिया का जितना सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन है उसका 8.2% सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन ब्लैक सॉइल के अंदर है। तो एफएओ ने यही चिंता जताई थी कि यार अगर ये इतना सारा कार्बन स्टोर कर रहा है और अल्टीमेटली अगर ये सॉइल डिग्रेड होगा, तो ब्लैक सॉइल जब डिग्रेड होगा तो वो बहुत सारा कार्बन जो है एटमॉस्फेयर में रिलीज करेगा, जो फर्दर अर्थ की ग्लोबल वार्मिंग के अंदर रोल प्ले करेगा। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ जी फटाफट से। Which among the following countries in the world has the highest area under bamboo in the world? Highest area under bamboo, ठीक है, बैम्बू कल्टीवेशन के अंदर या बैम्बू प्रोडक्शन के अंदर सबसे ज्यादा एरिया किस देश के पास है दुनिया में? ऑप्शंस ये रहे, India, China, US, Indonesia, Bangladesh. अच्छा, कई लोगों का इसके अंदर गेस वर्क क्या होता है इस टाइप के क्वेश्चन में, अपना प्यारा हिंदुस्तान लगा करके वो आ जाते हैं, पर ऐसा मत करना, ठीक है। कई चीजों में वो ठीक हो जाएगा, लेकिन ज्यादातर चांसेस हैं कि वो गलत होगा। अब यहाँ पर आपका सही आंसर इंडिया ही है। लेकिन अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछ लेता कि सबसे ज्यादा डाइवर्सिटी बैम्बू स्पीशीज की किस कंट्री में है, और मैं आपको सेम ऑप्शंस देता, तब भी अगर आप इंडिया लगा देते तो आपका आंसर गलत हो जाता, क्योंकि उसके केस में आंसर क्या होना था, चाइना। तो सबसे ज्यादा एरिया इंडिया के पास है और दूसरे नंबर पर हम डाइवर्सिटी के मामले में रिच हैं। सबसे ज्यादा डाइवर्सिटी बैम्बू की किसके पास है, वो है चाइना। ठीक है, हमारे पास अराउंड 136 स्पीशीज है बैम्बू की, जिसमें से 125 तो हमारी इंडिजिनस हैं और 11 हमने एग्जॉटिक इंट्रोड्यूस की हैं। ठीक है जी, so these were the 10 questions that were to be discussed and have been discussed very quickly. फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट पे पूछ सकते हो, टेलीग्राम पे आ सकते हो, Whatsapp कर सकते हो, मेल कर सकते हो। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो फटाफट से कर लो। मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, till then take care and bye.